नमस्कार दोस्तों, Bhatner IAS में आपका स्वागत है। मेरा नाम है हरप्रीत सिंह। दोस्तों, जो इंफॉर्मेशन इस वक्त आप लोग अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं वो बिल्कुल सही है। यूपीएससी सिविल सर्विसेज एग्जाम 2022 के लिए नंबर ऑफ VACANCIES बढ़ गई है दोस्तों। मैसिव इंक्रीमेंट हुआ है दोस्तों नंबर ऑफ VACANCIES में, और ऐसा बहुत समय बाद हुआ है कि VACANCIES का नंबर 1000 को पार कर गया है। जी हां दोस्तों, 2 फरवरी 2022 को नोटिफिकेशन आया था सिविल सर्विसेज 2022 के लिए, है ना। और उस वक्त नंबर ऑफ VACANCIES कितना था? उस वक्त नंबर ऑफ VACANCIES था 861। 861 VACANCIES आई थी पहले, लेकिन अभी जो बड़ी अपडेट आई है उसके बाद नंबर ऑफ VACANCIES हो गई हैं, ध्यान दीजिएगा, 1011। और बहुत सालों के बाद ऐसा हुआ है कि यूपीएससी सिविल सर्विसेज एग्जाम में 1000 से ज्यादा VACANCIES निकली हैं। ये ऐसा कमाल हुआ कैसे है? कई लोगों के मन में तो ये सवाल कौंध रहा होगा और बिल्कुल जायज सवाल है, है ना। तो इसका जवाब भी आपको दिया जाएगा। आपको दोस्तों उससे पहले बता देता हूं कि 150 VACANCIES बढ़ी हैं और 1011 VACANCIES अब हो चुकी हैं और 2016 के बाद पहली बार ऐसा है। 2016 में 1079 VACANCIES थी, है ना, और उसके बाद अब जाकर 1000 प्लस VACANCIES आई हैं, है ना। 2017, 18, 19, 20, 21 कोई भी साल ऐसा नहीं था जब VACANCIES 1000 से ऊपर गई हो या 1000 के आसपास हो, ठीक है, काफी कम रही थी 1000 से। 2022 में जाकर बहुत लंबे समय के बाद ये VACANCIES इतनी आई हैं। अब ये ऐसा हुआ क्यों? तो दोस्तों, इंडियन रेलवे मैनेजमेंट सर्विस में 150 VACANCIES निकली हैं, ठीक है। अब ये छोटी-मोटी VACANCIES नहीं है, ठीक है, अधिकारियों की VACANCIES है और सरकार ने फैसला किया है कि भाई ये जो VACANCIES है ये यूपीएससी एग्जाम के थ्रू यानी सिविल सर्विसेज एग्जाम के थ्रू ही भरी जाएंगी। तो सिविल सर्विसेज एग्जाम 2022 के जरिए इन VACANCIES को भरा जाना है। तो ऐसे में नंबर ऑफ VACANCIES जो हैं वो 861 की बजाय अब 1011 हो गई है दोस्तों, और ये बहुत बड़ी बात है, ध्यान दीजिएगा। इंडियन रेलवे मैनेजमेंट सर्विस, है ना, पिछले दिनों में प्रोटेस्ट वगैरह भी हुए थे, वो भी रेलवे को लेकर ही हुए थे, लेकिन अभी देख लीजिए थोड़ा चुनावी मौसम भी है, सरकार ने अपना दिल खोला है पहले के मुकाबले। आप लोग जानते हैं कि इस सरकार का रिकॉर्ड इतना अच्छा नहीं है नंबर ऑफ VACANCIES देने के मामले में, लेकिन जब 861 VACANCIES आई थी तब भी मैंने कहा था कि भाई थोड़ा सा पहले से ज्यादा दिल खोला है इस सरकार ने, लेकिन अभी तो आप सोच लीजिए कि भाई इस सरकार के अकॉर्डिंग तो भाई ये बहुत ज्यादा उन्होंने VACANCIES दे दी हैं, इससे ज्यादा ये लोग शायद ही दे सकें, है ना। तो 1011 VACANCIES आप लोगों के लिए हैं, 150 VACANCIES बढ़ गई हैं, यानी कि 150 अवसर आप लोगों के लिए बढ़ गए हैं। तो अब जान लीजिए दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन। इसके अलावा मैं कुछ और घोषणाएं करने वाला हूं, ठीक है।
ये घोषणाएं भी आपके लिए इंपॉर्टेंट होने वाली हैं, लेकिन पहले इंपॉर्टेंट जो इंफॉर्मेशन है वो ये है कि 22 तारीख जो है, 22 फरवरी जो है वो लास्ट डेट है आपका फॉर्म फिल करने की। तो भाई देरी मत कीजिएगा, 22 तारीख को शाम 6 बजे के बाद, 6 पीएम के बाद आप लोग फॉर्म नहीं भर पाएंगे। तो भाई फटाफट फॉर्म भर दीजिए। जो लोग भी रह गए हैं, जिन लोगों के मन में भी थोड़ी बहुत निराशा थी कि भाई सीटें कम हैं, तो भाई सीटें कम नहीं हैं, 150 वैकेंसीज बढ़ गई हैं, टोटल 1011 वैकेंसीज हो गई हैं, 150 अवसर आप लोगों के लिए बढ़ गए हैं। तो भाई दिल छोटा नहीं करना है और जोश से तैयारी करनी है, ऐसा मौका पता नहीं फिर कब जाकर आएगा। ठीक है, 5 जून को आपका प्रीलिम्स एग्जाम है और किस तरह से फॉर्म भरना है वो दोस्तों आपको इस वेबसाइट के ऊपर जाकर फॉर्म भरना है, U P S C online dot N I C dot in पर जाकर। इसके अलावा ये आपके प्रीलिम्स के सेंटर हैं, इनके बारे में ऑलरेडी बता चुका हूं मैं पहले। ये मुख्य परीक्षा के सेंटर्स हैं, है ना। और मिनिमम एज जो है वो है 21 साल, मैक्सिमम एज 32 साल। और जो रिजर्वेशन कैटेगरीज हैं, है ना, उन लोगों को कितना कितना रिलैक्सेशन मिलता है एज में, ये भी आपको पता है। एस सी एस टी जो कैटेगरी है उसके लिए 5 साल का रिजर्वेशन है, तो उनके लिए मैक्सिमम एज लिमिट 37 साल हो जाती है। इसके अलावा अगर आप ओबीसी की बात करें, अदर बैकवर्ड क्लासेस, तो यहाँ पर 3 साल का रिलैक्सेशन होता है, है ना। तो आप मान लीजिए यहाँ पर 35 साल मैक्सिमम एज लिमिट है। ठीक है, तो ये तमाम चीज़ें आप लोगों को पता होनी चाहिए। इसके अलावा दोस्तों अब जो मैं घोषणा करने जा रहा हूं वो ये है कि हमारा सीसेट लाइव कोर्स बहुत जल्दी आने वाला है। इस कोर्स का प्राइस दोस्तों उन्नीस सौ निन्यानवे रुपए होगा पहले हफ्ते में, फर्स्ट वीक में। इसके बाद इस कोर्स का प्राइस बढ़ जाएगा, पच्चीस सौ रुपए हो जाएगा। अब आप लोग कहेंगे भैया पहले वाला जो कोर्स है उसका प्राइस इतना कम है, तो दोस्तों पहले वाला कोर्स है हमारा Recorded Course. हालांकि कमी इस कोर्स में भी कोई नहीं है, लेकिन बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं लगातार हमें मैसेजेस कर रहे हैं भाई के सर लाइव कोर्स लेकर आइए, लाइव कोर्स लेकर आइए। तो भाई लाइव कोर्स के लिए बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा कुछ एफर्ट लगानी पड़ती है। बाकी जगह पर आप देखेंगे कि भाई लाइव कोर्स अगर कोई लेकर आ रहा है तो किसी का प्राइस बीस हज़ार है, किसी का पंद्रह हज़ार है, कोई कम में दे रहा है तो भाई वो दस हज़ार तक शायद दे रहा होगा। हमने पहले की तरह से ही एक बार फिर से आप लोगों के लिए सबसे अफोर्डेबल कोर्स लाने की ठानी है और ये कोर्स आप लोगों के लिए दो हज़ार रुपए से भी कम में अवेलेबल होगा। पहले एक हफ्ते के लिए उन्नीस सौ निन्यानवे रुपए में आप लोगों को सीसेट लाइव कोर्स मिलेगा और इसके अलावा एक हफ्ते बाद इसका प्राइस पच्चीस सौ रुपए हो जाएगा, तो पच्चीस सौ रुपए भी ज्यादा प्राइस नहीं होगा। अगर आप लोग Recorded Course खरीदना चाहते हैं तो Recorded Course हमारी ऐप पर मौजूद है, पूरा हो चुका है ये कोर्स, Complete Course है, इसमें सब कुछ आपको मिल रहा है, PDF मिल रहा है, डाउट क्लियरेंस हो रही है, आपको टेस्ट मिल रहे हैं, सब कुछ मिल रहा है। ठीक है, इसके अलावा दोस्तों हमारा क्रैश कोर्स आने जा रहा है जीएस के लिए, कंप्लीट क्रैश कोर्स है ना, जो प्रीलिम्स में जो पेपर वन होता है जीएस पेपर, उसके लिए क्रैश कोर्स आएगा पंद्रह सौ रुपए से भी कम में, चौदह सौ निन्यानवे रुपए में आपको क्रैश कोर्स मिल जाएगा। हालांकि दोस्तों इसकी वैलिडिटी जो होगी वो बहुत कम होने वाली है, इसकी वैलिडिटी दस जून तक होगी, है ना। तो जिन लोगों का मकसद यही है कि भाई एक बार प्रीलिम्स के ऊपर पूरा जोर देना है, है ना, मुख्य परीक्षा के लिए बाद में सोचेंगे, तो उनके लिए ये बहुत ही बेहतर अवसर है। आपको पंद्रह सौ रुपए से भी कम में कंप्लीट आपको कोर्स मिल जाने वाला है जनरल स्टडीज का। फिर भी अगर आप लोग ज्यादा वैलिडिटी वाला कोर्स चाहते हैं जिसमें बारह महीने की वैलिडिटी मिले पूरे एक साल की, तो वो ये कोर्स है दोस्तों। आपको इसके लिए छत्तीस सौ निन्यानवे रुपए पे करने होंगे ऐप पर जाकर। इसके अलावा हमारा जो कॉम्बो Complete Course है, कॉम्बो Complete Course मतलब जिसमें जीएस पेपर भी रहेगा, CSAT पेपर भी रहेगा, वो आपको उन्नीस सौ निन्यानवे रुपए में मिल जाएगा। बहुत जल्दी तीन से चार दिन के अंदर अंदर हम लोग ये क्रैश कोर्स अनाउंस करने जा रहे हैं, लेकर आ रहे हैं, ठीक है। और इसकी वैलिडिटी भी वही होगी दस जून दो हज़ार बाईस तक। तो जो लोग केवल प्रीलिम्स परीक्षा को ध्यान में रखकर टारगेट बनाकर काम कर रहे हैं, चल रहे हैं, तो उनके लिए बहुत ही बेहतरीन मौका है। अगर आप लोग पूरे एक साल का टारगेट कर रहे हैं, लॉन्ग टारगेट कर रहे हैं, तो भाई बारह महीने की वैलिडिटी के साथ हमारा ये कोर्स आप लोगों के लिए अवेलेबल है, जिसका प्राइस चवालीस सौ निन्यानवे रुपये है फिलहाल, ठीक है। तो ये महत्वपूर्ण जानकारियां थी। उम्मीद कर रहा हूं कि आपको ये जानकारियां अच्छी लगी होंगी, हमारे, हमारी जो घोषणा है वो भी सही लगी होगी, लगी होगी डेफिनेटली लगनी चाहिए दोस्तों। इससे कम प्राइस में आपको क्वालिटी कोर्सेज कहीं पर भी नहीं मिलने वाले, ये दावा है मेरा। धन्यवाद दोस्तों।